Hello everyone, welcome to ICT channel. तो आज इस वीडियो में हम लोग class 7 maths की बुक का चैप्टर नंबर 1 exercise 1.1 का क्वेश्चन 9 एंड 8 डिस्कस करेंगे और सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं इसी एक्सरसाइज, exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1 से 8 ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो उनका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो उन लिंक्स को क्लिक करके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 और 10 पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप ict Channel पर नए हैं तो ict Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार की educational videos चैनल पर अपलोड होती रहती हैं। ठीक है, तो यह है हमारा question number 9। Use the sign of greater than, less than और equals to in the box to make the statement true. ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर हमें कुछ स्टेटमेंट दी गई है, कुछ कथन दिए गए हैं। ठीक है, इन कथन के बीच में हमें कुछ बॉक्सेस दिए गए हैं। ठीक है, अब इन बॉक्सेस में हमें क्या करना है, या तो हमें ग्रेटर देन लगाना है या लेस देन लगाना है या इक्वल्स टू लगाना है। ठीक है, लेकिन हम इनको ऐसे ही उठा के नहीं लगा देंगे, हमें इन स्टेटमेंट्स को सॉल्व भी करना होगा। तो चलिए सीधा करते हैं इन स्टेटमेंट को सॉल्व और उसके हिसाब से साइन को बॉक्स के अंदर लगाते हैं। तो यह है सॉल्यूशन ए का, जिसमें हमारे क्वेश्चन में क्या दिया गया, first part minus eight plus minus four और उसके बाद फिर है हमारा बॉक्स, फिर again minus eight minus minus four. तो दोनों स्टेटमेंट में क्या डिफरेंस है, सिर्फ प्लस और माइनस का डिफरेंस है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड, ये वाली साइड एल एच एस। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लिख दिया है minus eight plus minus four, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर यही हमारा क्वेश्चन में दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे और प्लस की मल्टीप्लाई हो जाएगी माइनस में। तो माइनस एट तो वैसे के वैसे आ गया ब्रैकेट खुलने के बाद। अब प्लस की मल्टीप्लाई जब माइनस में करते हैं तो क्या आता है, माइनस आता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे लगा दिया माइनस, आगे क्या था हमारा 4, तो 4 लगा दिया। अब ये जो दोनों नंबर है वो माइनस में है, मतलब दोनों का साइन सेम है, तो हम इनको क्या करते हैं, जब साइन सेम होता है ऐड करते हैं। तो 8 प्लस 4 कितना होगा, 12। ठीक है, और साइन किसका बड़ा है, 8 का बड़ा है, जो कि है माइनस, तो यहाँ पे हमने लगा दिया माइनस, तो हमारा आ गया यहाँ पे एल एच एस को सॉल्व करके माइनस ट्वेल्व। अब आर एच एस मतलब कि सीधे हाथ वाला देख लेते हैं। सीधे हाथ वाला मतलब कि ये यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस एट माइनस ब्रैकेट के अंदर माइनस फोर। ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे, ब्रैकेट फिर से ओपन करेंगे, तो जब सेम साइन होते हैं माइनस की मल्टीप्लाई माइनस में होगी तो क्या आता है, प्लस आता है। ठीक है, तो हमने वही लिख दिया यहाँ पे माइनस एट मल्टीप्लाई हुई यहाँ पर, तो आगे हमारा प्लस और आगे 4। अब दोनों के साइन अलग अलग है, आप देख पा रहे हो, 8 का माइनस में है और प्लस है 4, और जब साइन डिफरेंट होते हैं तो हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो 8 में से 4 गया, कितना बचा, 4 बचा। अब क्योंकि साइन किसका बड़ा है, 8 का बड़ा है, तो यहाँ पे लगा देंगे माइनस, तो वही हमारा यहाँ पे माइनस फोर। अब आप ये देखो लेफ्ट हैंड साइड हमारा कितना है माइनस ट्वेल्व और राइट हैंड साइड कितना है माइनस फोर। अब दोनों में से बड़ा कौन सा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे माइनस ट्वेल्व और माइनस फोर। तो जैसे कि आपको पता है कि माइनस ट्वेल्व जो है वो छोटा होता है माइनस फोर से, है ना, तो ये आपको पता है, तो हमने ये साइन लगा दिया लेस देन का, minus twelve is less than मतलब कि छोटा है किससे, माइनस चार से। तो इसी के हिसाब से हमारा 12 किससे आया था, 12 आया था हमारी इस वाली स्टेटमेंट से, तो हमने स्टेटमेंट लगा दी, यहाँ पे हमने लेस देन का साइन लगा दिया और ये सेकंड स्टेटमेंट मतलब कि जो आर एच एस है वो यहाँ पे लिख दिया, मतलब L H S is less than R H S, ठीक है। अब देख लेते हैं सेकंड पार्ट। यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, minus three plus seven minus nineteen, फिर आ गया हमारा बॉक्स, फिर आर एच एस में क्या है fifteen minus eight plus bracket के अंदर माइनस नाइन, ठीक है। फिर से लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट ले लेते पहले, ये हमने यहाँ पे एज इट इज यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद ब्रैकेट खोलेंगे, माइनस थ्री आया, ठीक है, प्लस सेवन, प्लस सेवन वैसे के वैसे आ गया, और माइनस के अंदर मल्टीप्लाई हुई तो ये हो गया माइनस नाइनटीन, है ना। ब्रैकेट के अंदर क्या नाइनटीन है, तो जब खाली नाइनटीन लिखा होता है तो हम इसको कंसीडर करते हैं भाई ये प्लस नाइनटीन है। जब इस वाली माइनस की मल्टीप्लाई हुई अंदर वाले प्लस से जो कि नाइनटीन का है, तो हमारा क्या आ गया नाइनटीन, वो भी माइनस का, ठीक है। तो हमारा ये मिल गया है। अब यहाँ पे माइनस के दो है, माइनस थ्री और माइनस नाइनटीन, इनको हम कर देंगे ऐड, इनको हम साथ में ले आते हैं, तो यहाँ पे हमने साथ में लिख दिया माइनस थ्री, नाइनटीन को आगे ले आए तो माइनस नाइनटीन और प्लस सेवन हो गया, अब सेवन को पीछे ले गए। अब इन दोनों को ऐड कर देंगे, माइनस थ्री और माइनस नाइनटीन, क्योंकि साइन सेम है तो ऐड करते हैं, तो नाइनटीन प्लस थ्री होता है ट्वेंटी टू, और नाइनटीन का साइन बढ़ा है तो यहाँ पे हमने लगा दिया माइनस। उसके बाद अब यहाँ पर गलती से यहाँ पे वन हो गया, यहाँ पे सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, माइनस ट्वेंटी टू है और आगे क्या लिखा है प्लस सेवन। अब क्योंकि दोनों के साइन अलग है, ठीक है, इनको माइनस कर देंगे, तो ट्वेंटी टू में से सेवन गए, कितने बचे हैं हमारे पास, बचे फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन बचे। अब साइन किसका बड़ा है, ये वाला बड़ा है ट्वेंटी टू का, तो यहाँ पे लगा दिया माइनस, तो ये आ गया हमारा माइनस फिफ्टीन। अब हम आर एच एस को सॉल्व करेंगे इस वाले पार्ट को, तो ये क्या हमारा fifteen minus eight plus bracket के अंदर माइनस नाइन, ठीक है। तो इसमें भी वही सेम स्टेप करेंगे, ब्रैकेट खोलेंगे, प्लस की मल्टीप्लाई माइनस में होगी तो ये आ जाएगा माइनस नाइन, बाकी का ऐसे उतर जाएगा, फिफ्टीन ऊपर से वैसे ही आ गया, माइनस एट वैसे ही आ गया, और प्लस की माइनस में मल्टीप्लाई माइनस नाइन आ गया, ठीक है। फिर से यहाँ पे माइनस के दो हैं तो हम इनको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, तो नाइन प्लस एट कितना होता है सेवनटीन, सत्रह होता है, और क्योंकि माइनस का नाइन है तो माइनस का साइन बड़ा है तो वही हमने लिख दिया है फिफ्टीन आ गया, ऐड करके माइनस सेवनटीन आ गया, ठीक है। अब ये फिफ्टीन प्लस का है, सेवनटीन माइनस का है, तो माइनस करेंगे, तो सेवनटीन में से फिफ्टीन गए, कितने बचे टू, और सेवनटीन क्योंकि बड़ा है ना और इसके आगे क्या है माइनस, तो हम लिख दिया माइनस टू। अब आप ये देखो एल एच एस से हमारा आया था माइनस फिफ्टीन और आर एच एस से हमारा आया माइनस टू, कौन सा बड़ा है माइनस टू बड़ा है, तो वही हमने लिख दिया यहाँ पे minus fifteen is less than minus two. वही हमने स्टेटमेंट लिख दी कि ये वाली जो स्टेटमेंट है हमारी एल एच एस वाली वो लेस है किससे, राइट वाली से, ठीक है। ये हो गया आपका सेकंड पार्ट। अब कर लेते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड में हमारी स्टेटमेंट क्या है twenty three Minus forty one plus seventeen और आगे हमारा box twenty three minus forty one minus eleven, ठीक है। फिर से एल एच एस ले लेते हैं, उल्टे हाथ वाले ले लेते हैं, तो 23 माइनस फोर्टी वन प्लस 11 हमने वैसे लिख दिया। अब यहाँ पे आप देखो प्लस के दो हैं, एक तो 23 है और 11 है, तो इनको हम कर देते हैं साथ में, तो हमने यहाँ पे कर दिया साथ में 23 प्लस 11 साथ में कर दिया, और ये वाला जो 41 था वो हमने माइनस का पीछे लगा दिया, माइनस फोर्टी वन, ठीक है। अब 23, ये वाला जो 23 और 11 है उनको ऐड किया, 23 और 11 कितने होते हैं 34, और आगे कितना है माइनस फोर्टी वन, वो हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्यों, क्योंकि 34 हमारा प्लस का है और 41 हमारा माइनस का है, तो 41 में से 34 गए, कितने बचे, 7 बचे, और साइन किसका बड़ा है, 41 का बड़ा है माइनस का, इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया माइनस सेवन। ओके, ये हो गया हमारा लेफ्ट हैंड साइड। अब राइट हैंड साइड सीधे हाथ का देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में हमें दिया है 23 माइनस फोर्टी वन माइनस इलेवन। अब यहाँ पे आप देखो माइनस के दो हैं, है ना, इन दोनों को पहले ऐड कर देंगे, तो 41 को ऐड करेंगे 11 में तो आ जाएगा 52, और साइन किसका बड़ा है, माइनस का बड़ा है, तो वही हमने लिख दिया 23 ऐड करके आ गया माइनस फिफ्टी टू आ गए, ठीक है। अब दोनों के साइन क्या है, दोनों के साइन है अलग अलग, इसको हम करेंगे माइनस फिफ्टी टू में से 23 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 29 माइनस करके, और क्योंकि 51 का माइनस है बड़ा तो यहाँ पे हमने लगा दिया माइनस, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा है माइनस सेवन और राइट हैंड साइड पे आया था 29 माइनस का, ठीक है। तो वही हमने लिख दिया भाई minus seven is greater than बड़ा है माइनस ट्वेंटी नाइन से, ठीक है। वही हमने स्टेटमेंट से लिख दिया कि भाई L H S is greater than R H S, ठीक है। ये हमें प्रूव करना था, हमने साइन लगा दिया है। अब देख लेते हैं फोर्थ पार्ट। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 9 का फोर्थ पार्ट, जिसमें हमारा लेफ्ट हैंड साइड में क्या है 39 प्लस ब्रैकेट के अंदर माइनस ट्वेंटी फोर माइनस और ब्रैकेट के अंदर 15, फिर हमारा बॉक्स राइट हैंड साइड में 36 प्लस ब्रैकेट के अंदर माइनस फिफ्टी टू माइनस ब्रैकेट के अंदर माइनस थर्टी सिक्स। ले लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड फर्स्ट, ठीक है। हमने लिख दिया left hand side 36 plus minus twenty four minus fifteen, ठीक है। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो क्या होगा, 39 वैसे के वैसे आ जाएगा, यहाँ पे ब्रैकेट ओपन होगा, प्लस की मल्टीप्लाई माइनस में होगी तो क्या आएगा माइनस ट्वेंटी फोर। उसके बाद अगेन माइनस की मल्टीप्लाई प्लस में होगी, माइनस आएगा माइनस फिफ्टीन। अब माइनस के कौन कौन से हैं, माइनस ट्वेंटी फोर है और माइनस फिफ्टीन है, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे। 24 प्लस 15 कितना होता है, 39 होता है, तो वही हमने लिख दिया, ये 39 वैसे के वैसे आ गया, ये वाला आगे इन दोनों को हमने ऐड कर लिया क्योंकि सेम साइन है, तो आ गया माइनस थर्टी नाइन। और आपको पता है जब प्लस और माइनस होते हैं तो माइनस करते हैं, 39 में से 39 गए, कितने बचे 0, ठीक है। ऐसे कर लेंगे आर एच एस, पहले स्टेटमेंट लिख देंगे 36 प्लस ब्रैकेट के अंदर minus fifty two minus bracket के अंदर माइनस थर्टी सिक्स, ठीक है। ब्रैकेट ओपन करेंगे, 36 वैसे के वैसे आ जाएगा, यहाँ पे प्लस की मल्टीप्लाई होगी माइनस में तो आ जाएगा माइनस फिफ्टी टू, उसके बाद अगेन माइनस की मल्टीप्लाई माइनस में होगी तो आ जाएगा प्लस थर्टी सिक्स। अब क्या करेंगे, प्लस वाले ऐड कर देंगे कि दो प्लस वाले हैं क्योंकि ये वाला 36 और 36 इन दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा ऐड करके यहाँ पर 72, ठीक है। बस इसमें इन दोनों को साथ में लिख दिया इस वाले स्टेप में, तो यहाँ पे ऐड करके आया 72, उसके बाद minus fifty two as it is लिख दिया, ठीक है। अब देखो आप प्लस माइनस के दोनों अलग अलग हैं तो माइनस होगा, तो 72 में से 52 गए, कितने बचे 20, और ये 20 प्लस का क्यों है क्योंकि 17 बड़ा है और इसका साइन क्या है प्लस। अब लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आया था सॉल्व करके 0 आया था, राइट हैंड साइड पे क्या आया है 20 आया है, तो ऑब्वियसली बड़ा कौन सा है 20 बड़ा है, तो ये हमने लिख दिया 20 इज ग्रेटर देन मतलब बड़ा है 0 से, ठीक है। ये हमने लिख दिया 0 इज लेस देन 20, ये भी बोल सकते हैं हम, उसी हिसाब से हमने स्टेटमेंट लिख दिया। हैंस एल एच एस मतलब कि उल्टा हाथ आपका छोटा है सीधे हाथ से, ठीक है, राइट हैंड साइड से। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 9 का फिफ्थ पार्ट। यहाँ पे हमारी स्टेटमेंट है, यहाँ पे थोड़ा नंबर्स बड़े हो गए हैं, minus two thirty one, two hundred thirty one plus seventy nine plus fifty one, box आ गया, minus three hundred ninety nine plus one fifty nine plus eighty one, ठीक है। तो पहले लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व कर लेते हैं। आगे हमारा लेफ्ट हैंड साइड स्टेटमेंट हमने वैसे के वैसे लिख दी। अब आप यहाँ पे देखो दो प्लस के हैं 79 और 51, इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो हमारा माइनस टू थर्टी वन वैसे के वैसे जाएगा, इन दोनों को ऐड करके हमारे पास आ जाएगा प्लस वन थर्टी। अब अलग अलग साइन है दोनों का तो इनको हम कर देंगे माइनस, तो 231 में से ठीक है 130 गए तो कितने बचे 101, मतलब 101 बचे, और क्योंकि साइन किसका बड़ा है माइनस का, तो यहाँ पे हमने लगा दिया माइनस। वैसे ही कर लेंगे हम आर एच एस, है ना, ये हमारा आर एच एस था ना, right hand side, minus three nine nine plus one fifty nine plus eighty one, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास प्लस के दो हैं तो इन दोनों को ऐड कर लेंगे और माइनस थ्री नाइनटी नाइन वैसे लिख देंगे, तो हमने वही किया, थ्री नाइनटी नाइन वैसे लिख दिया, इन दोनों को ऐड किया one fifty nine plus eighty one कितना आया हमारा ऐड करके प्लस टू फोर्टी। अब दोनों के साइन अलग अलग हैं तो जब साइन अलग होते क्या करते हैं माइनस करते हैं, तो 399 में से माइनस हुए 240, तो हमारा कितना आया 159, और साइन किसका बड़ा है ऑब्वियसली ये वाला बड़ा है 399 का, तो हमने लगा दिया यहाँ पे माइनस, तो आ गया माइनस वन फिफ्टी नाइन, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा क्या आया था 101 माइनस का माइनस वन जीरो नाइन, और राइट हैंड साइड पे क्या आया है माइनस वन फिफ्टी नाइन, कौन सा बड़ा है ऑब्वियसली 101 बड़ा है माइनस का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया है 101 बड़ा है किससे माइनस वन फिफ्टी नाइन से, ठीक है। तो हमने वही स्टेटमेंट में लिख दिया कि भाई लेफ्ट हैंड साइड बड़ा है किससे राइट हैंड साइड से, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ये वाला क्वेश्चन करेंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। यहाँ पे लिखा है a water tank has steps inside it, मतलब कि एक वाटर टैंक है, ये आप देख पा रहे हो ये एक वाटर टैंक है जिसमें क्या है स्टेप्स है, ये सीढ़ियां बनी हुई है इस तरह से।
और यहाँ पर क्या है, मान लो आप ऊपर की सीढ़ी से जब नीचे आओगे, यहाँ पर पहुंचोगे तो यहाँ पे भरा हुआ है पानी, ठीक है, जैसे कि स्विमिंग पूल में होता है उस तरह से। एक आगे लिखा है a monkey is sitting on the top most step, जो कि है आपका फर्स्ट स्टेप। मतलब कि अगर इसको हम स्टेप 1 माने, ये हमारा सबसे ऊपर का टॉप मोस्ट स्टेप हो गया, स्टेप 1 हो गया। यहाँ मंकी जो है वो बैठा हुआ है। और जो वाटर लेवल है वो कहाँ पर है, नाइन्थ स्टेप में है। मतलब कि ये पहला है, दूसरा है, तीसरा है, ऐसे आप नीचे जाओगे तो जब नौवीं सीढ़ी पे पहुंच जाओगे वहां पर पानी है। ये है हम, हमारी सिचुएशन। अब इसमें आगे दिया गया फर्स्ट पार्ट में ही, ही मतलब monkey jumps 3 steps down and then jumps back 2 step up. तो क्योंकि बंदर है कुछ भी कर सकता है, तो वो क्या करता है कि बंदर पहले क्या करता है, 3 स्टेप नीचे जाता है उछल उछल के, पहले से दूसरे पे गया, दूसरे से ऐसे तीसरे स्टेप पे चला गया, और फिर डर के वापस आ जाता है 2 स्टेप, मतलब कि यहाँ से इस पे गया, फिर यहाँ से वापस इस पे आ गया। तो वो ऐसे उछल रहा है, 3 स्टेप नीचे जा रहा है, फिर वापस आ रहा है 2 स्टेप। तो यहाँ पे ये पूछा गया है in how many steps will he reach the water level, मतलब कि पानी के लेवल तक पहुंचने के लिए, मतलब उसको पानी पीना है ना, तो पानी के लेवल तक पहुंचने के लिए वो कितने जंप लेगा, ठीक है, क्योंकि वो 3 नीचे जा रहा है, 2 ऊपर आ रहा है, उस हिसाब से हमें ये निकालना है। तो चलो देखते हैं इसका सॉल्यूशन। अब यहाँ पे आंसर में लिखा है let the steps moved down represented by positive integer, मतलब कि मान लो ये हमारे स्टेप्स हैं, ठीक है, ये हमारा स्टेप 1 है और यहाँ पे बैठा हुआ है मंकी। जब ये मंकी नीचे जाएगा तो हम इसको लिखेंगे पॉजिटिव इंटीजर, मतलब कि वो कितने स्टेप नीचे गया, 3 स्टेप नीचे गया, तो हम इसको लिखेंगे प्लस जब वो डाउन जाएगा, ठीक है, प्लस 3। और जब वो वापस यहाँ से तीसरे स्टेप से जब वो ऊपर की तरफ जंप करेगा, इधर करेगा, तो उसको हम लिखेंगे नेगेटिव इंटीजर, माइनस टू ले लेंगे, ठीक है। ये लिखा गया step moved up be represented by negative integer, ठीक है। तो जब नीचे गया तो हमने लिख दिया प्लस थ्री और जब ऊपर आया तो हमने लिख दिया माइनस टू, ठीक है। हमें इस हिसाब से लिखना है। अब यहाँ पे लिखा है initially the monkey was at step one, तो जैसे कि हमें पता है कि अभी मंकी हमारा कहाँ है, स्टेप वन में यहाँ पे बैठा हुआ है। पहले मंकी जो है कहाँ जंप करेगा, पहले डाउन जंप करेगा ना, है ना, पहले डाउन जा रहा है फिर अप आ रहा है, पहले नीचे जा रहा है फिर ऊपर आ रहा है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया आफ्टर फर्स्ट जंप, मतलब पहले जंप के बाद monkey will be at step, मतलब मंकी किस स्टेप पे होगा, तो अभी तो किस पे, पहले पे। अब क्योंकि नीचे गया तीन स्टेप तो उसको हमने ऐड कर दिया और प्लस थ्री, ठीक है, क्योंकि नीचे जा रहा है तो वन को ऐड कर दिया थ्री में, यहाँ पर दोनों को ऐड करके कितना है फोर्थ, मतलब चौथी सीढ़ी पे पहुंच जाएगा, चौथे स्टेप पे पहुंच जाएगा। अब अगली जंप में क्या करेगा, अब वो वापस आएगा, कितना वापस आएगा, माइनस दो, मतलब कि दो स्टेप ऊपर आएगा। तो हमें पता है जब ऊपर आता है तो माइनस दो लेते हैं, तो after second jump monkey will be at step, अभी कौन से स्टेप पे है, चौथे पे है, तो हमने लिख दिया यहाँ पे फोर, ठीक है, और प्लस कर दिया माइनस दो। माइनस दो क्यों लिया हमने, क्योंकि ऊपर आ रहा है, और जब वो ऊपर आएगा अप आएगा तो क्या लेंगे, माइनस टू।
ठीक है, अब यहाँ पे हमने ब्रैकेट खोला तो प्लस की मल्टीप्लाई हुई माइनस में, मतलब कि हो गया फोर माइनस टू। ठीक है, तो इनको सॉल्व किया, चार में से दो गए, कितने बचे दो। ठीक है, अभी वो कौन से स्टेप पे, टू पे है। अब अगली में क्या करेगा, तीन स्टेप नीचे जाएगा, तो after third jump the monkey will be at step, क्योंकि अभी किस पे है, दूसरी पे है, और नीचे जाएगा तो टू प्लस थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव। तो अभी कौन से स्टेप पे आ गया, पांचवे पे है। अब पांचवे से दो ऊपर जाएगा चौथे स्टेप में, है ना, तो पाँच में हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे माइनस टू, तो इसको सॉल्व करेंगे तो तीसरे, आप कौन से स्टेप पे पहुँच गए, तीसरे पे। ठीक है, इसी तरह से अगले स्टेप में तीन माइनस करेंगे, उससे अगले में माइनस टू करेंगे, इनको सॉल्व करते जाएँगे जब तक कि हमारा यहाँ पे नाइन नहीं आ जाता। सेवन स्टेप में हमारा कितना आ गया, सेवन आ गया। एट्थ में कितना आ गया, फिफ्थ आ गया। नाइन्थ में कितना आ गया, एट्थ आ गया। एट्थ स्टेप पे पहुँच गया नाइन्थ जंप में। दसवीं जंप में वो कहाँ पे पहुँच गया, छठे स्टेप पे पहुँच गया। ठीक है, अब छठे स्टेप पे पहुँच गया और ये कहाँ गया था, ये माइनस गया था ना, माइनस टू गया था, मतलब कि वो ऊपर आया। अब अगले जंप में नीचे जाएगा, तो ग्यारहवीं जंप में जब वो नीचे की तरफ गया तो दसवीं जंप में कौन से स्टेप में था, छठे स्टेप पे था, तो छह को ऐड कर देंगे तीन में, तीन क्यों ऐड करेंगे क्योंकि वो नीचे जा रहा है, तो छह और तीन कितने होते हैं, नौ, मतलब कि वो नौवे स्टेप पे पहुँच गया, नौवीं सीढ़ी पे पहुँच गया, मतलब वो पानी पी सकता है। तो हमारा पता चल गया कि भाई वो जब ग्यारहवीं जंप करेगा तब वो कौन से स्टेप में होगा, नौवीं स्टेप पे होगा पानी पीने के लिए। तो यहाँ पे लिख देंगे कि clearly monkey will be at water level, water level मतलब कि ninth step after eleven jump, मतलब इलेवन जंप करने के बाद वो पानी के पास यहाँ पे पहुँच जाएगा और पानी पी लेगा। ठीक है, ये था फर्स्ट पार्ट। अब देखते हैं second part, after drinking water. ठीक है, अब उस वो नौवे पायदान पे पहुँच गया और उसने पानी पी लिया, मतलब कि नौवीं सीढ़ी पे जाके उसने पानी पी लिया। अब वो वहाँ से वापस भी तो आएगा, तो he wants to go back, मतलब कि उसे वापस आना है। अब वो वापस आते हुए वो नटखट हरकत करता है, वो क्या करता है अब, ही जम्प्स फोर स्टेप अप, मतलब कि अब वो चार स्टेप ऊपर आ रहा है और उसके बाद अगली जंप में क्या कर रहा है, बैक टू स्टेप डाउन, और अगली जंप में दो स्टेप नीचे आ रहा है। अब यहाँ पे हमें क्या बताएँ, in how many jumps will he reach back the top step, मतलब कि कितनी जंप करने के बाद वो वापस जहाँ पे था वहाँ पर पहुँच जाएगा। ठीक है, तो इसको सॉल्व करके देखते हैं। अब सबसे पहले आपको फिर से बता देता हूं कि जब वो डाउन जाएगा, मतलब कि वो नीचे जाएगा तो पॉजिटिव लेंगे, और जब वो ऊपर आएगा तो उसको हम नेगेटिव लेंगे। तो अभी जैसे कि आपको पता है कि वो पानी पी रहा था और पानी वो कौन से स्टेप पे जाके पी रहा था, नौवे स्टेप पे जाके पी रहा था। अब उसको वापस आना है, तो वापस आने के लिए क्या करेगा, अप आएगा, और अप आने के लिए कितना स्टेप ले रहा है वो, चार, क्वेश्चन में चार दिया गया है ना, और डाउन कितना आ रहा है फिर दो। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो गया ना, यहाँ पे लिखा है ना कि वो जब वापस आ रहा था चार स्टेप ले रहा था वापस, मतलब कि वो जब ऊपर आ रहा था तो चार स्टेप ले रहा था और जब वो नीचे जा रहा था तो दो स्टेप ले रहा था। तो वही हमने लिख दिया है कि जब वो ऊपर आ रहा था तो चार स्टेप ले रहा था, लेकिन नेगेटिव में लिखना है इसको, और जब वो नीचे जा रहा था तो दो स्टेप लिखना है, और इसको हमने पॉजिटिव ले लिया है। ठीक है, तो पहली जंप के बाद मंकी विल बी एट, कौन सी, अभी कौन सी सीढ़ी पे है, नौवीं पे है, वो ऊपर आएगा, ऊपर आएगा मतलब कि अप, अब कितना करना है, चार माइनस का, तो भी हमने ऐड कर दिया नौ में माइनस चार, इसको हमने सॉल्व किया, प्लस में माइनस मल्टीप्लाई हुई तो आ गया माइनस, नौ में से चार गए बचे पांच, मतलब वो पांचवी सीढ़ी पे पहुंच गया है, पांचवी सीढ़ी पे ऊपर आके पहुंच गया, वो नीचे जाएगा, कितने स्टेप नीचे जाएगा, दो। तो उसके बाद सेकंड जंप पे मंकी विल बी एट, अभी कौन से स्टेप पे, पांचवे पे, उसको हम दो ऐड कर देंगे क्योंकि दो स्टेप वो कहाँ गया है, नीचे गया है, तो वो नीचे गया तो अब कौन से स्टेप पे पहुंच गया, सातवें पे। अगली जंप में वो ऊपर आएगा, अप आएगा, तो after third jump monkey will be at, तो अभी कौन से स्टेप में था, सातवें पे, तो उसमें प्लस कर देंगे माइनस फोर। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे, तीसरे स्टेप पे पहुंच गया। ऐसे ही चौथे स्टेप में तीसरे पर था लेकिन वो डाउन गया तो कितना, थ्री प्लस टू फाइव आ गया। अब वो फिफ्थ स्टेप में क्या करेगा, फिफ्थ स्टेप में वो अप आएगा ना, तो अभी कौन से स्टेप पे था, पांचवे पे था, फिफ्थ स्टेप में वो अप आएगा, तो हम क्या करेंगे, फाइव में ऐड कर देंगे माइनस फोर। ठीक है, अप जाना है ना हमें, अप, अप में क्या होगा, माइनस फोर, तो इसको सॉल्व करेंगे तो वन आ गया, मतलब कि वो पहले स्टेप पे आ गया। तो यहाँ पे लिख देंगे, और कौन सी जंप में आया है, पांचवी जंप में आया है, तो वही चीज यहीं लिख देंगे, the clearly the monkey will reach back at the top step after five jump, मतलब कि पांच जंप लगाने के बाद वो पहली सीढ़ी पे आ जाएगा। ठीक है बच्चों, अब थर्ड पार्ट में क्या लिखा है, if number of steps moved down is represented by negative number, मतलब कि जब वो डाउन जा रहा है तो उसको मान लो हमने ले लिया negative, and the number of steps moved up by positive, मतलब कि जब वो ऊपर जा रहा है, अप आ रहा है, तो उसको हमने ले लिया positive. Represent his moves in part one and two by completing the following, मतलब कि जो हमने पूरे क्वेश्चन में किया है कि हमने डाउन को प्लस लिया था, लेकिन यहाँ पे बोला है कि भाई डाउन को प्लस ना लेके माइनस ले लो और अप को प्लस ना लेके माइनस ले लो। और इसको जो हमारे स्टेप्स थे पार्ट वन में जो हमने ये और ये सॉल्व किए हैं, इनको सॉल्व करके देखो भाई एट आ रहा है या नहीं आ रहा। ये पहला पार्ट है ना क्वेश्चन का जो हमने सॉल्व किया था, इसमें आप बस इस पे ध्यान दो, ये जो है आपकी संख्या ये वाली, ठीक है, प्लस थ्री है, माइनस टू है, फिर प्लस थ्री है, माइनस टू है, प्लस थ्री है, माइनस टू है, ठीक है, ये पूरा ले लिया नीचे तक। बस क्या किया है, प्लस थ्री की जगह हम ले लेंगे माइनस थ्री और माइनस टू की जगह ले लेंगे प्लस टू, इनको वैसे लिखते जाएंगे। फिर ये वाला आ जाएगा माइनस थ्री फिर ये वाला आ जाएगा प्लस टू। इस तरह से हम सारे स्टेप के लिए लिख लेंगे। तो वही किया हमने यहाँ पे देखो minus three plus two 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 और माइनस थ्री, ठीक है। ये आप गिनोगे यहाँ से लेके यहाँ तक ग्यारह स्टेप बैठेंगे। अब इनको हमने सॉल्व कर दिया है, ठीक है। जैसे कि माइनस थ्री कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार है, तो थ्री को सिक्स टाइम ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस एटीन। अब दो कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। दो को पांच बार ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस टेन। और इसको सॉल्व करेंगे क्योंकि हमारा क्या है, माइनस और प्लस है, तो माइनस प्लस होता है तो माइनस करते हैं। तो 18 में से 10 गए, कितना बचा, 8 बचा। अब बड़ा साइन किसका है, 18 का है, जो कि नेगेटिव है, यहाँ लगा दिया हमने माइनस एट, तो ये आ गया हमारा माइनस एट, वो ये आ गया हमारा यहाँ पर। अब मूव्स इन पार्ट टू, अब सेकंड पार्ट में देख लेते हैं हमने क्या किया था। तो ये है ना हमारा सेकंड पार्ट, इसमें हमने क्या किया था, माइनस फोर लिया था, फिर plus two, minus four, plus two और माइनस फोर। बस हम क्या करेंगे, माइनस फोर की जगह क्या ले लेंगे, प्लस फोर ले लेंगे, और प्लस टू की जगह क्या आ जाएगा, माइनस टू, ठीक है। वही हमने यहाँ पे किया है, आप ये देखो plus four minus two plus four minus two plus four, ठीक है। और इसमें देखो फोर कितनी बार है, एक दो तीन, तीन बार है, तो हमने ऐड किया चार को तीन बार, तो आ गया हमारा प्लस ट्वेल्व। और दो कितनी बार है, दो बार है, तो दो बार ऐड करेंगे, टू और टू ऐड किया आ गया फोर, तो ये हो गया माइनस का फोर। इन दोनों को माइनस किया तो हमारा आ गया एट, और ये आ गया हमारा यहाँ पे आंसर, ठीक है। तो हमें ये करना था थर्ड पार्ट में। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, और यहाँ पर हमारी Exercise 1.1 होती है खत्म, ठीक है। सारे क्वेश्चन मैं इस एक्सरसाइज के सॉल्व करा चुका हूँ, ठीक है। और मान लीजिए आपको जो मैं ये सॉल्व कराता हूँ इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो इसके लिए हमारे जो टेलीग्राम चैनल है, ict Channel है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी 200 प्लस जो स्टूडेंट्स है वो एडेड है। यहाँ पे जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसकी पीडीएफ यहाँ पे डाल देता हूँ, तो आप यहाँ से पीडीएफ देख के कभी भी आंसर्स को नोट डाउन कर सकते हैं। और इसके साथ ही जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ उसका लिंक भी मैं इस वाले चैनल पर डाल देता हूँ, तो आप इसको जरूर ज्वाइन करिएगा। और इसके साथ ही अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबा दें, ठीक है। और इसके साथ ही अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो भी शेयर करें जिससे कि उनको भी Exercise 1.1 अच्छे से समझ में आ जाए। मैं मिलता हूं आप Exercise 1.2 के साथ, तब तक के लिए stay safe, have a nice day.